रूस और युक्रेन के बीच युद्ध शुरू हुए करीब ठारा महीने से जादा का समय हो गया है दोनु देश एक दूसरे को खत्म करने की पुर्जोर कोशिश में हैं दोनु देशों की तरफ से ताबड तोड हमले किये जा रहे हैं कभी ड्रोन से तो कभी मिसाइल से लेकिन इस भीसर और भयावा युद्ध के बीच एक अच्छी खबर सामने आई है जो सच में दिल को सुकून देने वाली है दोनु देशों के बीच युद्ध में बंदी बनाये गए सैनिकों की अदला बदली की गई है इस अदला बदली में रूस नहीं यूकरेन के 22 सैनिकों को रिहा किया है यूकरेनी राष्टपती आफिस के प्रमुक एंडरी यर्मक ने बताया है कि रिहा किया गये सैनिकों में अधिकारी और मोर्चे पर तैनाज सैनिकों के साथ लड़ने वाले सिपाही शामिल है टेलीग्राम वीडियो के अनुसार रिहाई के बाद अपने देश के कुछ यूक्रेणी सैनिकों को नीले और पीले यूक्रेणी जहन्डे की तस्बीरे खिचवाते हुए और यूक्रेण की जै चिलाते हुए देखा गया है यूक्रेणी रैश्टपती ओफिस के प्रमुक एंडरी ने ट्वीटर पर एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें रिहाई यूक्रेणी सैनिकों की खुसी देखी जा सकती है अल जजीरा के अनुसार यामरक ने कहा है कि आज हमने रूस की कैद से 22 यूक्रेणी लड़ाकों को वतन वापसी करवाई है छुड़ाये गए यूक्रेणी बंदियों में सबसे बुजुर्ग 54 साल का था और सबसे कम उम्र का 23 साल का सैनिक था बताते चलें कि रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेणी पर आकरमण कर दिया था इस हमले में अब तक दोनों पक्षों के हजारों लोग मारे जाए चुके हैं वहीं यूक्रेण ने रूसी सेना पर बड़े पैमाने पर उसके नागरिक को हताहत करने और पकड़े गया यूक्रेणी सैनिकों को प्रताडित करने का आरोप लगाया है यूक्रेण के राष्टपती जैलेंस्की ने कुछ दिन पहले कहा था कि कीव ने युद खत्म करवाने के लिए शांति फार्मूला प्रस्ताव दिया है जिसका रूस आकरमण द्वारा उलंगन किया गया है जैलेंस्की ने ट्वीटर पर एक वीडियो संदेश पोश्ट किया है जिसमें कहा गया है कि सांति वारता के लिए कुल 42 देश एक जुठ हो गये हैं हर देश अंतराष्टे कानून को लागू करवाना चाहता है जैलेंस्की ने वीडियो में आगे कहा कि आज हमारे अंतराष्टे परियासों के लिए एक और सक्रिये दिन रहा हमारी टीम सौधिया आरब के जद्दा में सांति फार्मूला पर काम कर रही है कुल मिलाकर 42 देशों के प्रतनीदी मंडल वहां काम कर रहे हैं ये देश हमारे अलग-अलग महादीपों से जुड़े हैं और सबकी राजनीतिक दृष्टी अलग-अलग है इसके बावजूद अंतराष्टे कानून की प्राथमिक्ता से हर कोई एक जुट है फिरहाल रूस के इस दरिया दिली से तो यही कयास लगाया जा रहा है कि आने वाले दिनों में दोनों देशों के बीच समझोता हो सकता है और इस भयावा यूद पर भी राम लग सकता है जानकारी के लिए बता दे कि यूद शुरू हुए करिब डेल साल से जादा का समय बीच चुका है कैसी लगी हमारी ये जानकारी हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हैं न्यूज 18 हिंदी वरिजिनल्स के साथ